नमस्कार, मैं खुर्शीद खान राजू और आप देख रहे हैं News Time Nation. अब वक्त हो चला है देश प्रदेश की बड़ी खबरों का। दिल्ली में सुप्रीम कोर्ट ने नीट यूजी 2024 परीक्षा के कथित पेपर लीक मामले में याचिका पर नोटिस जारी करते हुए एनटीए से जवाब मांगा है और मामले की अगली सुनवाई के लिए 8 जुलाई की तारीख तय की है। उत्तर प्रदेश में बिजली कनेक्शन लेना अब महंगा हो गया है। ग्रामीण इलाकों को नए कनेक्शन के लिए 44% अधिक भुगतान करना होगा, तो वहीं उद्योगों की दरों में 50 से 100% तक वृद्धि की गई है। सुल्तानपुर में समाजवादी पार्टी छात्र सभा के राष्ट्रीय अध्यक्ष इमरान के आह्वान पर नीट परीक्षा फिर से कराए जाने की मांग को लेकर राष्ट्रपति को संबोधित एक ज्ञापन सुल्तानपुर जिलाधिकारी के प्रतिनिधि को सौंपा गया है। सुल्तानपुर में मुख्य विकास अधिकारी अंकुर कौशिक ने जेठ मंगलवार के अवसर पर विकास भवन के गेट के बगल मौजूद प्रेरणा कैंटीन के संचालक रवि यादव के साथ हनुमान जी की पूजा अर्चना करके भंडारे का शुभारंभ किया और श्रद्धालुओं को प्रसाद वितरित किया। सुल्तानपुर में आम आदमी पार्टी कार्यकर्ताओं ने नीट परीक्षा में भ्रष्टाचार के खिलाफ कलेक्ट्रेट में नारेबाजी की और राष्ट्रपति को संबोधित एक ज्ञापन सौंपा। रायबरेली में कांग्रेस के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष सोनिया गांधी और मौजूदा रायबरेली सांसद राहुल गांधी, प्रियंका गांधी के साथ प्रदेश अध्यक्ष अजय राय कार्यकर्ताओं का आभार प्रकट करने के लिए आ रहे। ये जानकारी अमेठी सांसद किशोरी लाल शर्मा ने दी। कार्यक्रम में किशोरी लाल शर्मा भी मौजूद रहेंगे। अमेठी पुलिस अधीक्षक अनूप कुमार सिंह ने थाना मुंशीगंज के अंतर्गत जन सहयोग से बनाई गई नई पुलिस चौकी परतोष का उद्घाटन किया। अमेठी में जिलाधिकारी निशा आनंद ने कलेक्ट्रेट कार्यालय में जनसुनवाई के दौरान आई हुई फरियादियों की शिकायतों को सुनकर उनके निस्तारण के मातहतों को आवश्यक दिशा निर्देश दिए। अयोध्या पहुंचे पिछड़ा वर्ग कल्याण मंत्री नरेंद्र कश्यप ने सर्किट हाउस में विभागीय बैठक की। बैठक के बाद मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि वोट ज्यादा और कम मिलना डेमोक्रेसी की खूबसूरती है। जालौन के कोच कोतवाली इलाके में उपभोक्ताओं को जागरूक करने के लिए बिजली का दुरुपयोग न करने और बिजली का बिल समय से जमा करने के लिए बिजली विभाग के अधिकारियों और कर्मचारियों ने जागरूकता रैली निकाली। इस मौके पर कन्हैया, हिमांशु पटेल सहित विद्युत विभाग के कर्मचारी और अधिकारी मौजूद रहे। बहराइच में पुलिस अधीक्षक वीरेंद्र शुक्ला ने हनुमान जी की पूजा अर्चना के बाद भंडारे का आयोजन किया और श्रद्धालुओं को प्रसाद वितरित किया। इस अवसर पर अधिकारी और कर्मचारी गण भी शामिल रहे। बहराइच पुलिस कार्यालय में मौजूद परिवार परामर्श केंद्र पर एक परिवार के आपसी विवाद को सुलझाते हुए एक साथ रहने के लिए राजी खुशी तैयार किया गया। मेरठ कैंट में पूर्व विधायक संगीत सोम ने संजीव बालियान के पलटवार का जवाब देने के लिए अपने आवास पर प्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया और कहा कि संजीव बालियान इन 5 सालों में अपने भ्रष्टाचार की वजह से हारे हैं। तेलंगाना में एक व्यक्ति ने गर्मी की वजह से परेशान होकर 8 घंटे से तालाब में पड़ा रहा और जब पुलिस उसे मृत समझकर बाहर निकालने लगी तो वह इंसान उठ खड़ा हुआ, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। आपको हमारी खबर कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर ये खबर यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर फेसबुक के माध्यम से जुड़ें तो पेज को लाइक करके शेयर करना बिल्कुल न भूलें। नमस्कार।
सब्सक्राइब करें आपका अपना चैनल News Time Nation और हर खबर सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकॉन जरूर दबाएं।
और हाँ, खबरें पसंद आ जाएं तो लाइक और शेयर करना ना भूलें।